Hello students, welcome again to learn with dritiman. तो लास्ट वीडियो हमने चैप्टर नंबर थ्री किया था, कृषि एवं सिंचाई। तो उसमें मैंने आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा था, तो जिसमें सभी बच्चों ने आंसर जो है वो सही दिया था। और क्वेश्चन क्या था कि राजस्थान राज्य के किस जिले में एशिया महाद्वीप का सबसे बड़ा कृषि फॉर्म स्थित है। तो सभी ने आंसर दिया था श्री गंगानगर जिले में सूरतगढ़ में। तो बहुत अच्छी बात है, आप लोग वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक देखते हो। अब देखिए, आज के वीडियो में ही मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन और पूछूँगी जो कि लास्ट चैप्टर से ही संबंधित है। तो ध्यान से सुनना है कि क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है कि गेहूँ, सरसों, जौ और ज्वार, इनमें से कौन सी खरीफ की फसल है? गेहूँ, सरसों, जौ, ज्वार, इसमें से कौन सी खरीफ की फसल है? तो आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। सभी के आंसर मैं देखूँगी कि किस किस ने सही आंसर दिया है। तो देखिए, आप लोगों को बता दूँ कि आज आपकी दिवाली ऑफर की लास्ट डेट है। nd grade का जीके का paper वन का कोर्स हमने स्टार्ट किया है, तो आप लोग यदि लेना चाहें तो ले सकते हैं। काफ़ी बच्चों ने ले लिया है, क्योंकि इतने कम अमाउंट में आपको इतना अच्छा कोर्स नहीं मिलेगा। यहाँ पर बिल्कुल भी learn with dritiman में कोई भी दिखावा नहीं होता है, ना ही गलत पढ़ाया जाता है। यहाँ पर वही कराया जाता है जो कि आपके एग्जाम के लिए सही होगा। तो रीट के जो बच्चे हैं उन्हें पता है कि यहाँ पर कोर्स किस तरीके से कराते हैं। यहाँ आपको जो मैटर आपके पास होना चाहिए वो आपके पास पहुँच जाता है। तो कोर्स में देखिए, हम लोग जो हैं वह आपको rbsc की पूरी book complete question answer PDF आप लोगों को करवाएँगे। इसके साथ हैंड रिटन नोट्स के द्वारा वीडियोस और नोट्स आपको अवेलेबल भी होंगे। यानी आपको paper वन जीके के लिए कुछ भी एक्स्ट्रा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी बुक लाने की ज़रूरत नहीं है, जितना भी करवाया जाएगा उतना ही काफ़ी है। तो आज इसका अमाउंट कम है, जिन बच्चों ने वीडियो नहीं देखा है देख लीजिएगा कि मात्र तेरह सौ निन्यानवे रुपये में आपको जीके का पूरा paper मिल रहा है, जो कि आपका 200 नंबर का पूछा जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेरा काम था बताना, बाकी आपकी मर्जी है कि आप लोग कोर्स लेते हैं या नहीं लेते हैं। नहीं भी लेते हैं तो आप लोग साथ-साथ में सिक्स से ट्वेल्व तक की बुक जो है वो पूरा करिए, अपने नोट्स जो है वो तैयार करिए। Chap-4 है राजस्थान मे कृषि विपणन।
तो कृषि विपणन का अर्थ क्या होता है कि कृषि में क्रय विक्रय करना, ठीक है? विपणन का अर्थ ही होता है क्रय विक्रय करना, खरीदना या बेचना। नाथू एक किसान है जिसने अपने खेत पर मूंग की फ़सल पैदा की है। पिछले वर्ष मूंग की कीमत बहुत अधिक थी, अतः क्षेत्र के सभी किसानों ने मूंग की फ़सल ही बोई। तो अब हर कोई सोचता है कि भाई पिछले साल जो है वो कीमत इसकी अधिक थी तो इसी फ़सल को बोना सही होगा, लेकिन यहाँ क्या किया, यहाँ तो सभी किसानों ने मूंग की फ़सल बो दी। परिणाम यह हुआ कि अब मूंग की पैदावार अधिक होने से उसे बेचने में कठिनाई का सामना करना पड़ रहा है। लेकिन सभी किसानों ने मूंग की फ़सल बो दी तो अब ज़्यादा हो गई पैदावार तो उसे बेचने में क्या हुई, मुश्किल आई। क्योंकि कोई भी चीज़ जो है वो ज़्यादा पैदावार होती है तो उसकी कीमत तो गिर ही जाती है। स्थानीय स्तर पर उसने फ़सल को बेचने के काफ़ी प्रयास किए। यदि कोई फ़सल खरीदने को तैयार भी होता तो दाम बहुत कम देना चाहता था। इससे नाथू काफ़ी परेशान था, क्योंकि हम पढ़ रहे हैं कृषि विपणन यानी खरीदना और बेचना। तो इतना तो आपको इस पैराग्राफ में पता लग ही गया होगा कि अगर किसी चीज़ की पैदावार ज़्यादा हो जाती है तो उसका रेट अपने आप ही गिर जाता है, क्योंकि वह हर जगह अवेलेबल है। इस समस्या का नाथू जैसे कई किसान सामना करते हैं। फ़सल की अच्छी पैदावार होने पर उन्हें अपनी फ़सल का उपज का सही दाम नहीं मिल, मिल पाता है। इसके लिए सरकार द्वारा कृषि उपज मंडियों की व्यवस्था की गई है, जिससे कि क्या करे कि जो मंडियाँ हैं वहाँ सरकार जो है वह एक रेट जो है वह लगा दे, तो किसान जो है उसी रेट पर अपनी फ़सल को बेच दे। राजस्थान में कृषि उपज मंडी। कृषि उपज मंडी एक बाज़ार है जहाँ कृषि उपज को खरीदा जाता है, बेचा जाता है, किंतु यह सामान्य बाजारों से अलग होता है। यह बाज़ार न केवल कृषि जिन्सों की बिक्री और खरीद की सुविधा प्रदान करता है, बल्कि क्षेत्रीय विकास और ग्रामीण कल्याण में भी मदद करता है। इन बाजारों के माध्यम से किसानों को अपनी उपज का उचित मूल्य दिलाने का प्रयास किया जाता है कि भाई उन्होंने जितना भी बोया है, जितना खर्च किया है, कम से कम उतना दाम तो उन्हें मिले ही, इसके अलावा भी मिले। यह ये बाजार नियमों के आधार पर संचालित होते हैं, इसलिए इन्हें विनियमित बाजार भी कहते हैं। ठीक है कि इसमें कुछ रूल होते हैं, उन रूल के अकॉर्डिंग ही आप लोग बाजार में जाकर चीजों को विक्रय कर सकते हैं। इन बाजारों का विनियमन कृषि विपणन बाजार समिति द्वारा किया जाता है। तो याद रखना है आपको, राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना वर्ष 1974 में की गई थी। ठीक है, किसानों की सहायता के लिए मंडियों में आड़तीय भी होते हैं। ठीक है, कुछ आड़तीय कच्चे आड़तीय भी होते हैं और कुछ पक्के आड़तीय भी होते हैं। तो ये कच्चे आड़तीय कौन होते हैं? जो किसानों की उपज को मंडी में बनी अपनी दुकानों पर बेचते हैं।
किसानों की जो उपज होती है, इसको मंडी में बनी अपनी इनकी दुकानें होती हैं, जहाँ से उपभोक्ता जो है डायरेक्ट सामान नहीं खरीदता है, ठीक है, वो खरीदता है इन कच्चे आड़तियों से। तो किसान क्या करता है, अपनी उपज को इन जो कच्चे आड़ती होते हैं, इनकी बनी जो दुकानें होती हैं, इनमें बेच देते हैं और अपनी आड़त या कमीशन काटकर किसान को उसकी उपज के मूल्य का भुगतान ये लोग करते हैं। कुछ पक्के आड़तीय भी होते हैं जो क्या करते हैं, इन कच्चे आड़तियों से थोक व्यापारियों या मिल वालों के लिए उपज का क्रय करते हैं। तो देखिए कौन-कौन बीच में आ रहा है। देखिए सबसे पहले किसान जो है कच्चे आड़तियों को अपना सामान दे देता है, ठीक है, और जो आड़तिया होता है, कच्चा आड़तिया, वो कमीशन जो है उसके साथ उसकी उपज का मूल्य जो है किसान को दे देता है। तो किसान जो है उसकी क्या हो जाती है, छुट्टी हो जाती है और वो चला जाता है। कच्चे आड़तिये जो हैं संपर्क करते हैं पक्के आड़तियों से, ठीक है, और उसके अकॉर्डिंग जो है वह उपज का मूल्य लगाकर और उनको बेच देते हैं। मंडियों में खरीदारों से बाजार शुल्क या मध्यस्थों से लाइसेंस शुल्क वसूल किया जाता है। तो यह शुल्क इन मंडियों की क्या होती है, इनकम होती है, जिसका प्रयोग इनमें किसानों के लिए अन्य सुविधाएँ उपलब्ध कराने के लिए किया जाता है, ठीक है। मंडियों में किसानों को कौन-कौन सी सुविधाएँ दी जाती हैं, पता लगाइए। राज्य में नियमन के लिए कृषि जिन्सों जैसे अनाज, दलहन, तिलहन, कपास, लघु वनोपज आदि को अधिसूचित किया जाता है। राज्य की जोधपुर मंडी जीरे तथा कोटा की रामगढ़ मंडी धनिया तथा मेथी के लिए प्रसिद्ध है। ये आपके लिए इम्पोर्टेंट लाइन है, ठीक है। कृषि मंडी में किसान को क्रेता यानी खरीदार नहीं मिलते तो किसान को चिंता करने की आवश्यकता नहीं होती है। ऐसे में सीधे सरकार द्वारा उपज को न्यूनतम समर्थन मूल्य पर किसान से खरीद लिया जाता है। तो देखिए न्यूनतम समर्थन मूल्य ये क्या होता है? ये एक ऐसा मूल्य होता है जिसे सरकार निर्धारित करती है, जिस पर किसान जो है वह अपने माल को बेचता है और सरकार खरीदने को तैयार रहती है। इस प्रकार सरकार द्वारा किसान को उसकी उपज का सही मूल्य मिल जाता है। यह भी जानें कृषि विपणन। विपणन का अर्थ मैंने आपको बताया था, खरीदना और बेचना, क्रय विक्रय करना। कृषि विपणन के अंतर्गत भी सभी गतिविधियाँ या सेवाएँ आती हैं जो कृषि उपज को खेत से लेकर उपभोक्ता तक पहुँचाने में करनी पड़ती है, ठीक है। कृषि विपणन का अर्थ ही है कि जितना भी उपज है किसान के द्वारा तो वह सीधे उपभोक्ता तक नहीं आ पाता है, बल्कि बीच में उसे परिवहन, प्रसंस्करण, भंडारण, ग्रेडिंग, ये जितनी भी सेवाएँ गतिविधियाँ होती हैं यह भी इसमें शामिल होती हैं। कृषि उपज मंडी किसानों की कृषि उपज के भंडारण और विक्रय के लिए चुने हुए कृषकों की सरकार द्वारा वित्त पोषित स्वायत्तशासी समिति है।
जो बिचौलिए के शोषण से किसान को बचाते हुए तौल और मोल दोनों का किसान हित में ख्याल रखती है। तो कृषि उपज मंडी क्या होती है? कृषि, जितना भी कृषि की उपज होती है उसके लिए एक मंडी बनाई होती है, जिससे कि किसान का वहाँ पर क्या कर सके, खरीदना या बेचना कर सके, जिसमें बिचौलिए जो हैं वह शामिल नहीं हो पाते हैं और उनके शोषण से किसान बच जाता है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली, जैसा कि आपने जाना, सरकार नियमित कृषि बाजारों के माध्यम से उत्पादकों अर्थात किसानों को उचित मूल्य दिलाने का प्रयास करती है, किंतु सरकार का यह उद्देश्य यह भी होता है कि आम उपभोक्ताओं तक ये उपज अन्य खाद्य वस्तुएँ सही दामों में पहुँचे, कि एक तो उचित मूल्य पर किसानों को उनकी उपज का मिल जाए और दूसरा उपभोक्ता जो है उन्हें भी वो वस्तु अच्छे दाम पर मिल जाए। इसके लिए सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली की व्यवस्था की है। इसमें किसानों से सरकार द्वारा खरीदी कुछ उपजों, विशेषकर अनाज को उचित मूल्य की दुकानों या राशन की दुकानों के माध्यम से गरीब उपभोक्ता तक पहुँचाने का प्रयास किया जाता है। तो हम देखते हैं कि किसानों से सरकार द्वारा खरीदी कुछ उपज का, विशेषकर अनाज को, गेहूँ को उचित मूल्य की दुकानों, राशन की दुकानों के माध्यम से गरीब उपभोक्ताओं तक पहुँचाने की कोशिश की जाती है। इससे खाद्य सुरक्षा के लक्ष्य की पूर्ति में सहायता प्राप्त होती है। यह कार्य खाद्य, नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामला विभाग द्वारा किया जाता है। ठीक है, यह भी जाने। तो देखिए यहाँ पर इस चैप्टर में जो है वो ज्यादा फैक्ट नहीं है, बस आपको डेफिनेशन जो है ये पता होनी चाहिए। सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस, यह वह तंत्र या प्रणाली है जो देश में खाद्यान्न की आपूर्ति और बड़ी संख्या में गरीब लोगों को उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से आवर्ती आधार पर रियायती मूल्य पर खाद्यान्न वितरण की सुविधा प्रदान करती है। ठीक है, उचित मूल्य की दुकान सरकारी दुकान है जो चावल, मिट्टी का तेल, गेहूँ आदि जैसी आवश्यक वस्तुओं को नियंत्रित और उचित कीमतों पर आम आदमी को उपलब्ध कराती है। ठीक है, तो ये वही है जो कि हम कहते हैं कि आज गरीब लोगों को वहाँ पर राशन मिल रहा है। तो ये वही दुकान होती है जहाँ पर उचित मूल्य पर, उचित कीमत पर जो आम जनता है उनको चावल, मिट्टी का तेल, गेहूँ आदि मिलता है। तो ये है देखिए उचित मूल्य की दुकान, आप लोगों ने देखी भी होगी मार्केट में।
उचित मूल्य की दुकानों के नेटवर्क स्थापित करना, खाद्यान्नों का आवंटन व वितरण, राशन कार्ड जारी करना, उचित मूल्य की दुकानों के कामकाज का पर्यवेक्षण एवं निगरानी आदि की ज़िम्मेदारी राज्य सरकार की है। उचित मूल्य की दुकानों के नेटवर्क के माध्यम से गेहूँ, चावल, चीनी, केरोसिन यानी मिट्टी का तेल जैसी आवश्यक वस्तुओं का वितरण मासिक आधार पर नियमित रूप से किया जाता है। वर्तमान में प्रत्येक ज़िले में राज्य की उचित मूल्य की दुकानें हैं। पॉइंट ऑफ़ सेल मशीन द्वारा उपभोक्ताओं को बायोमेट्रिक सत्यापन के उपरांत राशन सामग्री का वितरण किया जाता है। इससे न केवल सार्वजनिक वितरण प्रणाली की सामग्री की कालाबाजारी पर रोक लगती है, बल्कि लक्षित लाभार्थियों तक सामग्री की पहुँच भी सुनिश्चित हो सकी है। तो बिल्कुल आम बात है ये। इस अध्याय में आपने जाना कि हमारे राज्य में किसान कृषि उपज को मंडियों में बेचते हैं। सरकार किसान को उनकी उपज का उचित मूल्य देने के बाद भी राज्य के निर्धन वर्गों तक खाद्यान्नों का सही कीमत पर सार्वजनिक वितरण प्रणाली के माध्यम से पहुंचाती है। इस प्रकार सरकार द्वारा किसानों एवं उपभोक्ता दोनों के हितों की रक्षा की जाती है। तो सरकार जो है, वह किसानों के हित में भी कार्य कर रही है और उपभोक्ताओं को उन्हें भी उनके उचित मूल्य पर सामान मिल सके, इसमें भी कार्य कर रही है। तो हमने इस चैप्टर में ये जाना। तो चैप्टर जो है वो आपका complete होता है। शब्दावली, विपणन का अर्थ होता है वस्तुओं का क्रय विक्रय। क्रेता कौन होता है? खरीदार। और विक्रेता कौन होता है? बेचने वाला। न्यूनतम समर्थन मूल्य, ये आपको याद रखना है। सरकार द्वारा ऐसा निर्धारित मूल्य जिस पर किसानों द्वारा बेचे जाने वाले माल को खरीदने हेतु सरकार तैयार रहती है, तो वह कहलाता है न्यूनतम समर्थन मूल्य। अब हम करेंगे अभ्यास प्रश्न। कृषि विपणन बोर्ड मदद करता है, तो कृषि यानी कि खेती से संबंधित है, किसान की, शिक्षक की, विद्यार्थी की या पशुपालक की, तो यह बिल्कुल किसान की मदद करता है। कृषि उपज मंडी में मध्यस्थों से वसूला जाता है, तो क्या वसूला जाता है? बाजार शुल्क, सेवा शुल्क, परीक्षा शुल्क या लाइसेंस शुल्क। तो सोचिए इसका सही आंसर क्या होगा, फटाफट सोचिए। तो आपने आंसर सोच लिया होगा, आंसर क्या होगा? लाइसेंस शुल्क। मंडियों की स्थापना तथा विकास के लिए राजस्थान में डैश की स्थापना 1974 ईस्वी में की गई थी। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है जो कि आप लोगों को याद रखनी है। मंडियों की स्थापना तथा विकास के लिए राजस्थान में किसकी की गई थी? राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना 1974 में की गई। सार्वजनिक वितरण प्रणाली द्वारा डैश को खाद्य वस्तुएँ सही दाम में मिलती हैं। तो किनको मिलती हैं? उपभोक्ताओं को खाद्य वस्तुएँ सही दाम पर मिलती हैं। तो ये चैप्टर आपका complete हुआ। क्वेश्चन आंसर भी हमने यहाँ पर देख लिए हैं और क्वेश्चन आंसर यदि आप सॉल्व कर पाते हैं तो इसका मतलब आपको चैप्टर जो है वो अच्छे से समझ में आया होगा। तो देखिए, मेरा काम है पढ़ाना, लेकिन पढ़ना तो आपका काम है, तो आपको बहुत ही बारीकी से इस बार पढ़ना है। बार बार कह रही हूँ, रीट की तरह यहाँ पर तुक्का नहीं लगेगा, यहाँ पर जो आपको आता है तो वो आता है और जो नहीं तो नहीं आता है, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.